नमस्कार दोस्तों, मैं श्रीवंत राय, आप देख रहे हैं मेरा चैनल Sanjeevan and Company. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने घर में चूहे और छिपकली को अंदर आने से कैसे रोक सकते हैं, क्योंकि ज़्यादातर जो कंप्लेन्स आती हैं वो ये आती हैं कि विंडोज़ या डोर्स के थ्रू छिपकली और चूहे घर के अंदर आ जाते हैं। तो हम इसे प्रिवेंट करने के लिए क्या कर सकते हैं। तो ये वीडियो जो है बहुत लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि ये प्रॉब्लम जो है बहुत सारे लोग फेस करते हैं। तो वीडियो को पूरा देखना, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हम डोर और विंडो में क्या-क्या सोल्यूशन दे सकते हैं जिससे कि ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। तो पहले हम डोर की बात करते हैं। तो जब हम डोर को बंद कर लेते हैं तो नॉर्मली उसके अंदर से चूहे आने का चांस नहीं होता। डोर में से सिर्फ छिपकली आ सकती है, वो भी जो साइड्स होते हैं डोर के साइड्स और टॉप, वहाँ से भी गैप्स तो नहीं होते, दोनों भी साइड में और ऊपर की तरफ गैप नहीं होते, तो वहाँ से तो छिपकली नहीं आ सकती। जो गैप हो सकता है, जो पॉसिबिलिटी है, वो केवल नीचे से है। तो नीचे हम क्या कर सकते हैं, अगर आपके डोर में नीचे गैप है तो आप वहाँ पर क्या कर सकते हैं जिससे छिपकली वगैरह नीचे से ना आ सके। तो उसके लिए एक बहुत ही इजी सिंपल सोल्यूशन है, जिसके लिए आपको किसी कारपेंटर या किसी कारीगर को भी बुलाने की ज़रूरत नहीं है। उसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि एक प्रोडक्ट आता है जिसका नाम है डोर सील। अब कई टाइप के डोर सील आते हैं, कुछ एल्यूमिनियम के डोर सील आते हैं, कुछ एक हार्डवेयर आता है जो कि डोर सील होता है, और एक simple stick on door seal आता है, यानी कि आपको सिर्फ इसे पील करना है, ये जो टेप है इसे आपको निकालना है और इसे चिपका देना है। इतना करने के बाद आपका जो नीचे का गैप है वो बंद हो जाएगा और आपको कोई भी प्रॉब्लम जो है नीचे से नहीं होगी, यानी कि नीचे जो गैप है उसको ये डोर सील कवर कर लेगा और फिर नीचे से कोई जगह नहीं रह जाएगी जिससे कीड़े मकोड़े या फिर छिपकली अंदर आ सके।
अगर आप डोर सील परचेस करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया है, आप वहां से परचेस कर सकते हैं।
तो इस तरह से आप अपने डोर के थ्रू जो भी प्रॉब्लम आपको अराइज हो रही थी उसको आप सॉल्व कर सकते हैं। तो डोर से जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करना तो काफ़ी आसान है और वो आप खुद भी कर सकते हैं। अब अगर मैं बात करूं कि आपको विंडोज़ से जो प्रॉब्लम है उसमें आप क्या कर सकते हैं, तो देखिए विंडोज़ में मल्टीपल वेज है, आ, क्योंकि विंडोज़ में लिजर्ड जो आती है उसका कारण अलग होता है और जो चूहे आते हैं उसका कारण अलग होता है। अब अगर आपके विंडोज़ में से छिपकली आ रही है, चूहे की प्रॉब्लम नहीं है, तो तो आप इसे बहुत ही इजीली आप विंडोज़ में भी सॉल्व कर सकते हैं। इसका जो सोल्यूशन है वो ऐसा है कि या तो आपके विंडोज़ में एक मॉस्किटो मेश की शटर होगी, एक या दो या मल्टीपल मॉस्किटो नेट की शटर होगी, जब आप मॉस्किटो नेट को एंगेज करके रखते हैं, यानी कि आप उसे बंद कर कर वेंटिलेशन ले रहे हैं, तो जो गैप क्रिएट होता है वो केवल इंटरलॉक्स के बीच में होता है, यानी कि जहाँ पर दो शटर दो शटर एक दूसरे से मिलती है वहाँ पर टॉप और बॉटम साइड में थोड़े थोड़े गैप हो सकते हैं। अब अगर ये टॉप और बॉटम में थोड़े गैप हैं तो इसके लिए आपको क्या करना है, तो इसके लिए आपको stick on wool pile stick on wool pile को आपको लेना है और उसे जितना जितना गैप है उतना कट करके वहाँ पर चिपका देना है। इससे आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा, वो गैप नहीं रहेगा और आप छिपकली को अंदर आने से प्रिवेंट कर लोगे। अब अगर प्रॉब्लम चूहे को लेकर है कि अंदर जो है वो चूहे आ रहे हैं, तो ये जो प्रॉब्लम है ये थोड़ी सीरियस है, क्योंकि इस केस में क्या होता है कि अगर आपने मैश का शटर लगाया हुआ है, यानी कि आपने जाली की जो आप, आपके खिड़की में जो जाली है वो आप यूज़ कर रहे हैं वेंटिलेशन के लिए, तो जो चूहे हैं वो इस जाली को भी काट देते हैं। अब इसमें क्या होता है कि उसे काट कर जब चूहे अंदर आ जाते हैं तो एक तो चूहा अंदर आने का उसको काफ़ी इजी एक्सेस मिल जाता है, दूसरा आपका जो मैश है उसका भी आपका नुकसान हो जाता है। तो इसे सॉल्व करने के लिए थोड़ा सा आपको जो आपका मैश का शटर है उसको मॉडिफाई करना पड़ता है। अब ये कैसे मॉडिफाई करना है मैं आपको बताता हूँ। जब भी आप अपने खिड़की में एल्यूमिनियम मैश का शटर लगवाएं तो आप उसके अंदर कुछ इस तरह से एक ग्रिल का शटर भी लगाएं। अब इसको लगाने का जो तरीका है वो ऐसा है कि जो ग्रिल है उसे हमेशा बाहर की तरफ रखें और मैश को अंदर की तरफ रखें। इससे क्या होगा कि जब अगर चूहा बाहर से आता है तो वो ग्रिल को काट कर अंदर नहीं आ पाएगा और जिससे आपका जो मैश है वो भी सेफ रहेगा। अगर हम मैश को बाहर रखते हैं तो उससे ये हो सकता है कि जो चूहा है वो आपका मैश काट दे और फिर जो ग्रिल है उसे तो वो नहीं काट पाएगा, बट आपका मैश का नुकसान हो जाएगा। तो अगर हम ग्रिल को बाहर रखते हैं और मैश को अंदर रखते हैं तो इससे आप चूहे को भी बाहर रख सकते हैं, आप छिपकली को भी बाहर रख सकते हैं और जो कीड़े मकोड़े या फिर मच्छर हैं उन्हें भी आप बाहर रख सकते हैं और आपको वेंटिलेशन जो है बिना कोई स्ट्रेस के आप वेंटिलेशन ले सकते हैं। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।